Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SCRIBE कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं Blood Relation का पार्ट टू। Blood Relation के पार्ट वन में मैंने आप लोगों के साथ सारी बेसिक चीज़ें डिस्कस कर ली है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ उससे जाकर देख लीजिएगा, इससे आप लोग को कुछ जानकारी मिल जाएगी। जैसे हम मेल मेंबर और फीमेल मेंबर को हम ऐसे नहीं बताएंगे, हम दोनों को सर्कल में ही लेंगे। मेल मेंबर रहा तो प्लस, फीमेल मेंबर रही तो माइनस। ठीक है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन को हम ऑब्लिक से बता देंगे, ये हमारा हस्बैंड है, ये इनकी वाइफ है। ठीक है, भाई बहन के रिश्ते को हम ब्रदर सिस्टर को ऐसे बताएंगे, ये उनका भाई है, ये इनकी बहन है। ठीक है, और मैंने आप लोग को बताया था कि किस किस रिलेशन को हम किस किस तरीके से बोलते हैं। और एक बात मैंने ये भी डिस्कस की थी, सबसे पहले आते हैं हमारे ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर, उसके बाद आते हैं हमारे पेरेंट्स, फादर और मदर, उसके बाद आते हैं हम खुद, उसके बाद आते हैं हमारे सन और डॉटर। ठीक है, इतनी बातें कल मैंने आप लोगों से डिस्कस कर दी थी डिटेल में, बहुत अच्छे से बताया था मैंने ये सब आप लोग को। I hope so कि वो आप लोग को Clear हो गया होगा। आज हम मैंने आप लोगों को कल बोला था कि मैं हु और इसका CONCEPT बताऊँगी, तो चलिए हु और इसका CONCEPT हम डिस्कस कर लेते हैं। आप देख सकते हैं स्लाइड पे क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले लिखा है हु और इज़, उसके बाद हमने दो सेंटेंस लिया है। इन दो स्टेटमेंट से मैं आप लोग को सिखाऊंगी कि हु और इज़ में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, सबसे पहला सेंटेंस हमारा P is mother of Q। आप हिंदी में भी से देख सकते हैं इसे। पी क्या है, क्यू की मम्मी है। पी क्या है, मम्मी है, मतलब पी क्या हो गई, फीमेल हो गई। किसकी मम्मी है, क्यू की, तो क्यू इनकी बे-, बेटे या बेटी हो गई, तो ये आ गया नीचे। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, P is mother of Q, who is wife of S, जो कि क्या है, एस की पत्नी है। तो ये किसके लिए यूज़ हो रहा है, हु और जो ये यूज़ हो रहा है क्यू के लिए। जब भी ऐसा लिखा रहेगा किसी भी क्वेश्चन में, हु जहाँ पे लिखा दिख गया, मतलब ये किसके लिए यूज़ हो रहा है, जो हु के पहले कुछ नाम लिखा हो, कुछ लेटर लिखा हो, जो भी लिखा हो उसी के लिए ये यूज़ होता है। ठीक है, अगला है हमारा लिखा है P is mother of Q, मैंने बना लिया। Who is wife of S, मतलब क्यू क्या है, एस की पत्नी है, तो क्यू एस की पत्नी है, मतलब ये क्या हो गई, फीमेल। किसकी पत्नी है, पत्नी है, तो ए-, ये ऑब्लिक हो गया, एस की पत्नी है, तो ये अगर पत्नी है मतलब ये फीमेल है, तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएंगे, इनके हस्बैंड मेल हो जाएंगे। ठीक है, ये समझ आया। अब हम चलते हैं हमारे दूसरे स्टेटमेंट की तरफ। वो क्या लिखा है, P is mother of Q, इसमें भी मैंने ले लिया पी इज़ मदर है, किसकी मदर है, क्यू की। ठीक है, अब क्या लिखा है, पत्नी है एस की, Is wife of S. अब ये इज़ किसके लिए यूज़ हुआ है? इज़ ऐसा नहीं होगा कि हु में क्या करते थे हम, हु में मैंने क्या किया, हु में जो इसके पहले लिखा था हु इसके लिए यूज़ होता था। इज़ में क्या होगा, इसके पहले रहेगा उसके लिए यूज़ नहीं होगा। इज़ क्या रहेगा, इसके पहले रहेगा उसके लिए यूज़ नहीं होगा। किसके लिए यूज़ होगा, ये क्या होगा, इसके पहले के इधर जो सबसे शुरू में लिखा रहेगा उसके लिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पहले स्टेटमेंट में हु यूज़ हो गया था क्यू के लिए, और दूसरे स्टेटमेंट में इज़ किसके लिए यूज़ होगा, क्यू के लिए यूज़ नहीं होगा क्योंकि क्यू इसके जस्ट सामने लिखा है, किसके लिए यूज़ हो जाएगा, पी के लिए, ठीक है। पहले स्टेटमेंट में हु किसके लिए यूज़ हुआ, क्यू के लिए, दूसरे स्टेटमेंट में इज़ किसके लिए यूज़ हुआ, पी के लिए, ठीक है। और दूसरे स्टेटमेंट को अगर मैं बनाऊं तो आप क्या देख सकते हैं, पी मदर है किसकी, क्यू की, और पत्नी है एस की, मतलब पी ही क्या है, पत्नी है एस की, ये पत्नी है तो ये क्या हो जाएंगे, इनके पति हो जाएंगे, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट से आप देख सकते हैं कि दोनों में कितना अंतर आ चुका है, दोनों में पूरे रिश्ते में कितना अंतर आ चुका है। कैसे देखेंगे, P is mother of Q who is wife of S, ये इसमें ऐसा रिलेशन था हु में, ठीक है। इज़ में कैसा रिलेशन आ गया मेरा, इज़ में क्या आ गया, P is mother of Q who is Y, P is mother of Q is wife of S, ठीक है। इसमें क्या था, एस किन के पति थे, क्यू के, और इसमें क्या है, एस किन के पति है, पी के। तो हु और इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, ये एक से दो लाइन का क्वेश्चन है, एग्जाम में ये हमेशा प्री में एक मार्क्स का पूछा जाएगा, ठीक है। इससे हम तीन मार्क्स तक के क्वेश्चन कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, A is father of B, A क्या है, बी के पापा है। आप हिंदी में भी क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। ए क्या है, बी के पापा है। मैं इसका डायग्राम बना लूँगी। ए क्या है, पापा है मतलब प्लस आ जाएंगे, पापा है मतलब ऊपर आ जाएंगे। किसके पापा हैं, बी के। हु लिखा है तो अब हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, बी के लिए। Who is sister of C, B क्या है, सिस्टर है, मतलब फीमेल आ गई है। किन की सिस्टर है, सिस्टर है तो ऐसे आ जाएगा। किन की सिस्टर है, सी की, ठीक है। B is married to D, B की शादी किन के साथ हुई है, डी के साथ ही बी की शादी हो गई है। तो ये शादी हुई है मतलब हस्बैंड वाइफ हो गए, तो ये आ गया। ये फीमेल थी तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएंगे, मेल हो जाएंगे। Then how is D related to A, तो डी का ए से क्या संबंध है, डी ए से कैसे संबंधित है, डी का संबंध पूछ रहा है तो डी क्या लग जाएंगी ए की। ए क्या है, पापा हैं बी के, मतलब बी क्या हो गई, इनकी बेटी हो गई, तो बेटी के पति क्या हो जाएंगे, दामाद हो जाएंगे, मतलब क्या हो जाएगा, सन इन लॉ, ठीक है। डी ए से कैसे संबंधित है, सन इन लॉ, ठीक है। ए, ए की जो बेटी है बी, बी के पति हैं डी, तो इनके दामाद हो गए, मतलब वो क्या आ गए, सन इन लॉ, ठीक है। समझ आ रहा है ये। तो चलिए बढ़ते हैं अब हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, A and B are brothers, ठीक है, ये मैंने एक सेंटेंस लिया है, उसके अकॉर्डिंग हम दो तीन क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। पहला क्या लिखा हमारा, A and B are brothers. A और बी क्या है, भाई हैं। ए और बी मुझे पता है, ए और बी क्या है, भाई हैं। तो ये भाई ऐसे आ गए, भाई बहन ऐसे आते हैं, एक ही रू में आते हैं, तो ये भाई भाई हो गए, ठीक है। ए और बी क्या हो गए, भाई भाई हो गए। सी और डी क्या है, सिस्टर है। सी और डी क्या है, अब सी और डी क्या है, बहन है। हमें इन लोगों का आपस में अभी तक कोई रिलेशन नहीं पता। ये दोनों बहनें हैं, ये दोनों भाई हैं, इन दोनों का आपस में अभी तक हमें कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, आगे हम पढ़ते हैं। तो A son is D's brother, मतलब ए का जो बेटा है, ए का जो बेटा है होगा इसका कोई सन हमें नहीं पता कौन है। ए का जो सन है वो क्या है, सन है तो प्लस आ जाएगा। ए का जो सन है वो क्या है, डी का भाई है, मतलब डी इनकी क्या हो गई, बहन हो गई। कैसे बताऊंगी मैं, ए और बी क्या है, भाई हैं, ए और बी क्या है, भाई हैं, ठीक है। सी और डी बहनें हैं, ठीक है भाई। A son is D's brother, A का जो बेटा है, ए का जो सन है, सन है ये, ए का जो सन है वो क्या है, डी का भाई है। डी का ये क्या आ गया, भाई आ गया। और मुझे पता है डी और सी क्या है, सिस्टर्स हैं, तो डी और सी ये सिस्टर आ गई, मतलब ए का सन डी का भी भाई है और सी का भी भाई है, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ये हमने हमारा डायग्राम बना लिया, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, how many females are there, ठीक है। यहाँ पे कुल कितनी महिलाएं हैं, तो महिलाएं हम कैसे देखेंगे, माइनस से हमें क्या पता चल गया, माइनस क्या हमारी फीमेल को इंडिकेट करता है, तो माइनस कितने हैं, दो हैं, मतलब फीमेल कितनी आ गई मेरी, दो आ गई, ठीक है। आई बात समझ में। अगला है हमारा how is B related to C. B क्या है, सी से कैसे संबंधित है, तो बी क्या है सी के, सी के पापा कौन है, ए, और पापा के भाई क्या हो जाते हैं, चाचा या ताऊ, मतलब अंकल, ठीक है। तो बी क्या है, सी से कैसे संबंधित है, पापा, पापा के भाई क्या हो गए, अंकल, ठीक है। सी क्या हो जाएगा दूसरा आंसर हमारा, अंकल, ठीक, आइए समझ में। अगला है हमारा how is C related to A, C A से कैसे संबंधित है, सी क्या है, ए से कैसे संबंधित है। सी क्या है, ए की क्या है, डॉटर है, ए की क्या है, डॉटर है, तो कैसे संबंधित हो गई, डॉटर। पहला पूछा हमारा how many female, तो हम देख सकते हैं कि दो फीमेल है। How is B related to C, B C से कैसे संबंधित है। सबसे पहले मैं आप लोग को डायग्राम भी बना देती हूँ। ए और बी क्या है, भाई है, ए और बी क्या है, भाई है। आप फिर देख के बताइएगा मुझे इसका आंसर। सी और डी क्या है, सिस्टर है, सी और डी सिस्टर है, ठीक है भाई। ए का जो सन है वो क्या है, भाई है किनका, डी का और सी का, ठीक। पहला क्या पूछा हमारा, how many females are there, यहाँ पे कितनी महिलाएं हैं, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे केवल दो ही महिलाएं हैं। और मैं पूछूं अगर यहाँ पे कुल कितने मेल हैं तो आप बता सकते हैं एक, दो और तीन, मतलब तीन मेल हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन था हमारा how is B related to C, B क्या है सी से कैसे संबंधित है, तो बी कैसे संबंधित है सी से, सी के पापा का भाई है बी, मतलब क्या हो गए इनके अंकल बन गए, तो दूसरा क्या आ गया हमारा अंकल, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है हमारा, how is C related to E, C A से कैसे संबंधित है, तो ए की बेटी है सी, मतलब क्या हो गई डॉटर हो गई, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए, ये क्या हो गई इनकी डॉटर हो गई। अगले क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। ये तो रहा हमारा सिंपल सिंपल क्वेश्चन था ये। अब जो मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन बताऊंगी, अगर ये डायरेक्टली क्वेश्चन आ गए तो आप तो ऐसे बना लेंगे। अगला जो मैं बताऊंगी आप लोगों को वो इनडायरेक्टली है, कुछ ट्रिकी सा है, वो हम पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, आप दोनों में पढ़ सकते हैं, जैसे आपको ईजी लगे आप वैसे पढ़िएगा, ठीक है। P is mother of Q, P क्या है, क्यू की मम्मी है, पी मम्मी है, किन की मम्मी है भाई, क्यू की मम्मी है P. R is son of P, R क्या है, बेटे हैं, किन के बेटे हैं, पी के, ठीक है। R is son of P, R क्या है, बेटे हैं, बेटे हैं पी के, मतलब इनके क्या हो गए, बेटे हो गए। आर बेटे हैं पी के, मतलब क्यू के क्या हो गए, भाई हो गए। क्यू नहीं पता हमें भाई है कि बहन है, ठीक है। P is mother of Q, P क्या है, क्यू की मम्मी है। R is son of P, R क्या है, पी के बेटे हैं, ठीक है। इतना डायग्राम समझ आ गया, इतना डायग्राम समझ आ गया। तो चलिए आगे हम पढ़ते हैं क्या लिखा है, S is brother of T, S क्या है, टी का भाई है। एस और टी के बारे में हमें कुछ इन्फॉर्मेशन है क्या, नहीं, तो मैं क्या करूँगी, आगे बढ़ जाती हूँ। S is brother of T मुझे पता है, ठीक है। अब क्या लिखा है, who is daughter of Q, क्या बोल रहा है टी के बारे में, हु किसके पहले लिखा है, टी के पहले, तो किसको बोल रहा है हमें, हु किसके लिए यूज़ हुआ है, टी के लिए, ठीक। टी किस किसके पहले लिखा है, हु के पहले, तो हमें किसके लिए बोल रहा है, हु किसके लिए यूज़ हो रहा है, टी के लिए। तो क्या बोल रहा है, T is daughter of Q, T क्या है, डॉटर है, किसकी डॉटर है, क्यू की, ठीक है भाई मैंने बता लिया, डॉटर है तो फीमेल आ गई, क्यू की डॉटर है तो क्यू के नीचे आ गई। एस और टी क्या है, ब्रदर है, ठीक। एस और टी क्या है, ब्रदर है, एस और टी ब्रदर, ठीक। S is brother of T, S क्या है, ब्रदर है टी का, ठीक। क्या पता चला मुझे, पी क्या है, क्यू की मम्मी है, आर क्या है, पी के बेटे हैं, मतलब क्यू और आर क्या है, भाई बहन टाइप का रिश्ता है। मुझे आर पता है मेल है, क्यू का जेंडर मुझे नहीं पता, मेल भी हो सकती है और फीमेल भी हो सकती है, ठीक है। और क्यू के दो बच्चे हैं, टी और एस। टी क्या है, उनकी बेटी है, एस क्या है, उनके बेटे हैं। इतनी बात मुझे पता चल गई। तो चलिए इतना डायग्राम आई होप सो कि आप लोग को समझ आ गया होगा। तो अब हम चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहा है, How many males are there, ठीक है। अब मुझे देखना है कि यहाँ पे कितने मेल मेंबर हैं। तो ये क्या है, फीमेल है, ये क्या है, मेल है, ये क्या है, मेल है, ये क्या है, फीमेल है, मतलब दो मेल है, इतना तो मुझे पता है। और क्या है, इसका जेंडर मुझे पता है कि क्यू का, ये क्या हो सकती है, आर की बहन भी हो सकती है, आर का भाई भी हो सकता है। ये मुझे नहीं पता कि ये भाई है कि बहन है, मतलब यहाँ पे या तो दो मेल मेंबर होंगे या तो तीन मेंबर होंगे। तो अगर आपको ऑप्शन पे कहीं पे दो लिखा दिख गया तो आप उसे टिक नहीं करेंगे। कहीं पे अगर ऑप्शन पे आप लोग को तीन या दो लिखा दिख गया तो आप उसे टिक कर देंगे, ठीक है। या फिर ये भी नहीं मिला आप लोगों को ऑप्शन में तो क्या लिखा रहेगा, C and D can not be determined, निर्धारित नहीं किया जा सकता, ठीक है, निर्धारित नहीं किया जा सकता कि कितने मेल मेंबर हैं, दो मेल मेंबर हैं कि तीन मेल मेंबर हैं, ठीक है। या तो ऑप्शन में दिया रहेगा, पांच ऑप्शन रहेंगे, या तो दिए रहेगा आपको C and D can not be determined, या दिया रहेगा दो और तीन, दोनों एक साथ कभी भी नहीं दिए रहेंगे। ये दिया रहेगा तो आप इसे टिक कर दीजिएगा, ये दिया रहेगा तो आप इसे टिक कर दीजिएगा, ठीक है। सी एंड डी का मतलब होता है कैन नॉट बी डिटरमाइंड, मतलब निर्धारित नहीं कर सकते हम, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इसका डायग्राम मैं बना लूँ। P is mother of Q, R is son of P, S is brother of T who is daughter of Q, ठीक, ये मैंने बना लिया। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, how is Q related to S, Q S से कैसे संबंधित है, क्यू कैसे संबंधित है एस से, क्यू का जेंडर मुझे नहीं पता, फीमेल है कि मेल है। या तो क्यू क्या होगी, एस की मम्मी होगी, या क्या होगी, एस की पापा होगी, ठीक, या तो मदर होगी या तो फादर होगी, ठीक है। तो हम इसे कैसे बनाएंगे, या तो मम्मी है या तो पापा है। तो अब ऑप्शन में क्या दिया रहेगा, हम बता सकते हैं कि बता सकते हैं क्या कि क्यू क्या है, फादर है कि मदर है, नहीं बता सकते हम, क्योंकि क्यू का जेंडर हमें नहीं पता, ठीक है। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, ऑप्शन पे जब भी दिया रहेगा आप लोगों को कुछ भी ऑप्शन पे, या तो आपको सी एंड डी मिल जाएगा तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, हम निर्धारित नहीं कर सकते, या फिर कहीं आपको दिया रहेगा पेरेंट्स तो पेरेंट्स हो जाएगा, बिल्कुल सही, या फिर दिया रहेगा आपको मदर ऑब्लिक फादर, ठीक है। तो जहाँ पे मदर और फादर ऑब्लिक करके दिख गया, या तो मम्मी है या तो पापा है, वही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ रही बात। तो चलिए बढ़ते हैं अब हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, if P have only one son. अब बता दिया गया इस क्वेश्चन में कि P have only one son, P का केवल एक ही बेटा है। जब हमें ये बता दिया पी का केवल एक ही बेटा है तो क्यू क्या हो गई, उनकी बेटी हो गई भाई इस क्वेश्चन के लिए ना, सिर्फ सिर्फ इसी क्वेश्चन के लिए। ये आप ध्यान रखिएगा कि जिस क्वेश्चन में हमें बोल रहा है ये सिर्फ उसी क्वेश्चन में कंडीशन दे दी गई है, ये हर क्वेश्चन में फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप इसे ध्यान रखिएगा कि क्या बोल रहा है, if P have only one son, तो ये सिर्फ इसी क्वेश्चन में, अगर पी का केवल एक ही बेटा है तो क्यू क्या हो गई, उनकी बेटी हो जाएगी। एक बेटा है तो बाकी क्या हो गई, बेटी हो गई, ठीक है। Then how is Q related to R, तो क्यू क्या है, आर से कैसे संबंधित है। तो जब आर मेल है, क्यू फीमेल है, तो और क्यू और आर क्या हो गए, भाई बहन हो गए। तो क्यू आर से कैसे संबंधित हो गई, आर की क्या हो गई, क्यू क्या हो गई, बहन हो गई, मतलब सिस्टर। सिस्टर क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में। तो चलिए अब हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, अब मैं इस फीमेल को हटा दूंगी। क्यों हटा दूंगी, क्योंकि वो सिर्फ उसी क्वेश्चन के लिए था, अब इस क्वेश्चन के लिए नहीं है वो, ठीक है। क्या बोल रहा है, how is Q related to P. Q क्या है, पी से कैसे संबंधित है, पी से कैसे संबंधित है, क्यू का बच्चा है, ये पी का बच्चा है क्यू, तो ये क्या हो सकता है, इसका सन भी हो सकता है, इसकी क्या है, डॉटर भी हो सकती है। हमें पता है कि सन है कि डॉटर है, नहीं पता तो कहीं पे ऑप्शन में या तो लिखा दिख जाएगा हमें सन या फिर डॉटर, ऐसे ऑब्लिक करके दिया रहेगा सन या डॉटर, तो हम उसे टिक कर देंगे। या तो लिखा रहेगा हमारा चाइल्ड, मतलब बच्चा है, तो हम उसे टिक कर देंगे। या फिर हमें लिखा रहेगा, क्या लिखा रहेगा, या फिर हमें C N D can not be determine, मतलब हम निर्धारित नहीं कर सकते, ठीक है, कि लड़का है कि लड़की है, ठीक है। इतना आई होप सो कि आप सब आप लोग को इस टाइप के क्वेश्चन समझ आ गए होंगे, ठीक है। अगली क्लास में मैं आप लोगों को क्या पढ़ाऊँगी, अगली क्लास में पढ़ाऊँगी मैं इसी टाइप के थोड़े बड़े टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। ये हम लोग डिस्कस करेंगे। ये हमारे छोटे-छोटे क्वेश्चन थे, इसमें मैंने आप लोगों को क्वेश्चन का टाइप बता दिया कि किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, इस इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। अगले अगली क्लास में हम तीन चार लाइन वाली कुछ इसी टाइप के क्वेश्चन कर लेंगे, जिससे आप लोगों की इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। चलिए क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.